सचन वाजे का बड़ा बयान बोले महरास्ट्रों के पूर्ब ग्राहमंत्री अनिल देश्मुक के पी-स में मुझसे कभी पैसे लेने को नहीं था यूपी विदान सबच नौव से पहरे कॉंग्रेस को जटका विदाय का दिती सेंग बीजेपी में हुई शाविर ममतब एनरजी से मिले सुप्रमण्यम स्वामी मुलाकात की तस्वीर तरणों कॉंग्रेस ने ज़ारी की कश्मीर घाटी में अब तक 148 आतंक वादी मारे गए CRPF ने दी ज़ानकारी केरल के सीम का एलान एक लाख उन्सट हजार बच्छवारों के परिवारों को तीन हजार रुपे की सहायता दे जाएगी नमस्कार उतरप्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुश्का सिंग आयोध्या का GIC मैदान 26 नवंबर को एतिहासिक सामोहिक विवाख का गवाह बनने जा रहा है और इस पल के साक्षी होंगे प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदितिनाथ बता दे कि GIC के मैदान में आयोध्या मंडल के 3504 जुड़े विवाहित बंधन में बनने जा रही है इसकी जानकारी आयोध्या पहुचे श्रम एवं सेवा योजन मंतरी स्वामी प्रसाद मौर्या ने एक प्रेसवारता में दी मुखि मंतरी के आगमन से पहले उनके कैبनेट के मंतरी सवामी प्रिसाद मौर्य आय उद्या पहुच कर सामोहिक विवाह की तैयारियों का इनोंने जायजा लिया और एक पत्रवारता कर सामोहिक Гविवाह की जानकारी दी साथ ही जिले में चल रहे विकास कार्यों खोले कर समिक्ष बैठक भी की गई अधित की रूप में उपर्चित हो करके समिक्ष पुत्रियों के इस बैवाहिक कार्कम में बर्वधूं को आश्रिबाद देंगे और साथ ही साथ जो हमारे देश की असवस्री प्रहान मंत्री मानी नविन मोदी जी और उत्रपदेश के करमड मुक्य मंत्री मानी योगी अजि इसी क्या शंकल्प इसाथ सबकर विखास और विश्वास और प्रयास को उसके तहट समिक भी विभिण के लिए करी योजनाओं से अच्छा दित कर विखास के मुक्य धारा में खड़ा होने का आउसर पाएगा और समी की पुत्रियों की विशादी इस अमुएक विवाह में ब्रेशानदार भब तरीके से किया जाएगा एग साधी पर हम 65,000 रुपए की आर्थी साहता उस समी के खाते में भेजते हैं जिसके पुत्री का वहाँ पर बैवाही कारकम में समनित होकर के साधी आजमगड़ में पूर्व मुख्यमंतरी अखिलेश यादव का 26 नवंबर को आगमर है जो हनकारी में लिए कि आजमगड़ के समाजवादी पाठी के जलाद्यक्ष हवलदार यादव के भतीजे की शादी में आशरवाद देने के लिए आजमगड़ पहुँच रही है अखिल आजवादी पाठी के जलाद्यक्ष हवलदार का कहना है कि माननी रास्ट्री अट्यक्ष अखिलेश यादव 26 नवंबर को होसेपुर गाउं राम जियावर निथाना महराज गंज हमारे भतीजी की शादी में आशरवाद देने के लिए आएंगे यह है वेक्तिकत कार्ज करम में मेरी मतीजी की साधी है उसमें आशरवाद दे निकले आ रहे हैं और 26 तारीक को 17 बजए वहां से आएंगे और फिर इसके बाद 11-25 के इसपी पे निकलना है उनको वो प्रोग्राम संसुदित प्रोग्राम आ गया पहले से एक घंटा विफोर हो गया पर संबल में बीजेपी नेता कापिल सिंगल के विवादित बयान उन्हों ने दिया है जहाँ पर कापिल सिंगल ने AI MIM प्रमो को OVC के बयान पर पलतवार करते हुए विवादित बयान दे दिया इसी के बाद बीजेपी नेता कापिल सिंगल ने OVC को छेतावनी दी है इसके साथ नेता ने सियम योगी की तारीफ करते हुए कहा कि यूपी में हिंदो मुस्लिम की राजनीती करने वालों को योगी सरकार इस वक्त सबक सिखा रही है इसी के साथ उन्होंने ये भी दावा किया कि आने वाले समय में बीजेपी की जीत होगी मैं बता दूँ ये ओवेसी साथ अपनी जवान पर लगाम ने हमारी प्रदेश की सरकार और देश की सरकार सांति प्रियस से चल लगे है इनके ऐसे बियान बाजी से ना तो इनको प्रदेश में घुस्तर दिया जागा और जादे अगर बियान बाजी समपर रहते हैं की बात करेंगे तो इनकी जवान कार देखाई दे रहे हैं किम्रतक को न्याई दिलानी के लिए ठानी के चकर उसके पर जन लगा रही है लेकिन अब तक उन्हीं न्याई नहीं मिल पा रहा है किया बाद हुई है तो पुलिस बगारा आपने तैरीर बगारा दी है जब पुलिस कोई किसी प्रकारी कोई जानकारी नहीं करते हैं लखीमपूर खीरी में किसान सेकारी चीनिमिल और बेल राया में अकाज शुभारम किया गया है शुभारम के मौके पर एडियम संज्वा सिंग और प्रधान प्रबंधक विनीता सिंग ने जवानकारिया दी जब आठ के साथ मिलका शुभारम किया गया वहीं किसानों ने बकाया गन्ना भुकतान के समबने तस्जानकारी भी हासल की तो एडियम ने बताये कि जल्द autres किसानों का बकाया गन्ने का भुकतान भी करिया जाएगा कर दो नमंबर कहिने में पिस तारी को जो है कर पूरा बहिए उन्हों गोर्थ शिग रही शासन से पैसा प्राप्त हो रहा और दे दिया जायागा स्टा वई मैंनपुरी में कॉंग्रेस के कारीकर्ताओं ने महंगाई को लेकर पद्यात्रा निकाली जहां पर जेलती राहे से नगरपाले का परिशद तक पद्यात्रा निकाली गई जिसमें आजय दुबे ने बताया कि आगयाने वाले 2022 चुनाफ की तैयार या पूर्ण परिशद पार्टी कर चुकी है और 2022 में कॉंग्रेस की ही सरकार बने के लेकिन इस समय महेंगाई को देखते हुए लोग इत्रा ही कर रही है वही हमारी सरकार बनने के बाद कैसानों के लिए पूर्ण योजनाए चलाई जाएंगी और महेंगाई को कम किया जाएगा इसी के संबंद में पद्यात्रा का भी आयोजन किया गया है वही पर कॉंग्रेस महिला अध्यक्ष ने बताय कि महेंगाई इस से परिशान पंजेल चवराई से निकल करके हम लोग यहां से इस बजार से होते हुए नगरपान का सहीद इसमारक पर समापन करेंगे जो माननी है प्रियंका गांधी जी ने जो प्रतिक्याएं ली है उनको आम जंता तक पहुचाने का काम इन पत्रकों के माध्यम से बित्राड करके आम जंता को इसको अब्लत कराने का काम पुम्योब कर रही है आज प्रियंका गांधी निकालने हैं दूर्ग होते हैं इस वज़े से आज प्रियंका गांधी निकाल ली है क्योंकि सबसे पहले किसानों का तर्जा माप और थाई अजार रुपए में गयोंग और रान की खरीद्दारी पुजनी का विल सबका हाप वकाया कोरोना काल का साथ साथ दूर करेंगे आर्थिज मार्थ हरवार को देंगे 25 हजा और 20 लाग रोज़गार को सरकारी रोज़गा माउ जनपद में एक बड़ा ही दिल्चस्प मामला देखने को मिला दरसल बांगलादेश ते अवैद पासपोर्ट के सहारे बीना वीजा के एक महिला भारत बांगलादेश बौडर को पार करके माउ चली गई और बांगलादेशी महिला ने अपने प्रेमी से शौधी करने क के बाद यही रहने का उसने निर्णे लिया और करीब डेड़ साल से वो भारत में ही अवैद वीजा के चलते रह रही थी मामले का खुलासा तब हुआ जब पती पत्मी के बीच जगड़ा हुआ जगड़े से परेशान होकर महिला आत्मत्या करने पुल पर जान देने के लि भीज़ दिया पॉलिसेस मामले में कई धाराओं में केस फिलाल दर्ज किया है फेस्बुक से प्यार हुआ था बॉर्डर से आया हुँ को ना उसे वो एजिंट मुझे पता नहीं है फेस्बुक के जरीय हुआ फिर उसके बाद उस टाम ये जोडन में थी बाती हुई फिर उसके बाद साधी तक हम लोग पहुच गए इनके घर वाले भी रेडी थे मेरे घर वाले पहले नहीं रेडी थे फिर बाद में रेडी हो गए फिर उसके बाद ये रिजाइन मार के जोडन से बंगलादेश आई बंगलादेश से फिर उसके बाद ये कोलकत्ता तक आई कोलकत्ता में इनको लेके फिर लेके आया कोपा गंज मंदिर में साधी किया फिर हम लोग घर चले आए अभी सब गल्ती मेरी है मैं जैसे ज़्यादा बीयर पीता था इनको जब भी आता था इनको रिस्फेक्ट नहीं देता था बार बाल गाली देता था दो तिंजापर मार भी देता था बस इसके होज़े से बहुत तकलिफ में थी इसके लिए यहाँ पर आ गई यह कि आज ब्रह्मस्थान थानको तवाली से एक कपुल को गिरफतार किया गया है जो यहाँ पर फिक आईडी से पास्पोर्ड बनवा करके रह रहा था यह आदमी है गुलसन राजवर जो यहीं कोपा गंज कर रहने वाला है इसने जब अब्राइड नौकरी कर रहा था तो महां एक लड़की से चैट करता था जिसमें वो लड़की बंगलादेश की रहने वाली थी आपस में तालमेल हुआ और वो लड़की नाओ के रास्ते से यहां आई पहले कलकता में आई जहां दोनों से मुलाकात हुई उसके बाद इन लोगोंने फ़रजी आधार कार्ट बनवाया फरजी आदार कार्ड इन्होंने मैंक में खाता खुलवा करके इन्होंने फिर पास्पोर्ट बनवाया आज सूचना पर इन लोगों को गिरफतार किया गया है इनकों खिलाफ 419, 20, 4666, 12 पास्पोर्ट एक्ट कमकदमा कायम करके इनकों गिरफतार करके वाई मिर्जापूर के कट्रा कोतवाली थाना शेतर में बने सर्यू लॉन में वेवाहिक समारो के दौरान गोली चली गोली लगने की वज़े से एक ये वक्की मौत हो गई सर्जू उद्यान इमामबाडा के पास जनपद मिर्जापूर्ट थाना कट्रा में आसिस गुपता नाम के वेक्ति को गोली लगी थी जिला स्पताल में पहले प्रात्मी की इलाज हुआ उसके बाद ट्रामा सिंटर रिफर किया गया था वरानसी के लिए जहां पर इलाज के पहले कह सकते हैं इलाज के पहले बगी ब्राट डिड उसमें ड्याट्र सार में लिखा है उसकी मृत्य हो गई थी बाद में आकास गुपता जो मृत्तक का भाई है उसने तरीर दिया कि एक रंजिस थी जिसके तहद पारुक ने उसके गोली चलाई थी और उसके गोली पेट में लगी थी जिससे वेक्ति की मृत्य हो गई थी इस सम्मन्द में लिखित तरीर के आधार पर एक सो ठानवे बटे एककीस 302 आई पीसी का मुकदमा दर्ज हुआ था जिसके तहद तफ्तीश के दवरान कुछ तत्य प्रकास में आये जिस तत्य के प्रकास में तीन अभीउटों को पेपिलाल गिर्प्टार किया गया है सत्यम, हमन्सा और फारुख जिसमें मुक्य अभीउट फारुख है जिसके आसला से 32 बोर का असला जो है उसके से फायर किया गया था और उस से उस्पेक्ट की मुद्ध हो गई थी तदानुसार तीन अभीउट गण को जो इसमें साजेशन शामिल थे और फारुख को भी गिप्टार करके मेरट में आयोजद खेलकूद प्रत्योगिता में स्वार्ण पदा के जीतने पर संभल के पुलिस कर्मी को समानित किया गया स्वर्ण पदक जीतने वाले संभल पुलिस के चंदोसी में तराथ हैट कॉंस्टिबल मुहम्मद मारूफ को पुलिस अधिक शक संभल चक्रेश मिश्रा ने समारित किया। इस विशे में स्वर्ण पदक विजेता मुहम्मद मारूफ ने बताया कि मेरट में आयोजत उत्तरप्रदेश पुलिस की खेल को उद्वरत्यों गिता की कुष्टी में स्वर्ण पदक जीतने पर काफी खुशी हुई है। इसमें मेरा जो गोल्ड मेडिल पड़ा जो है। आर्म रेसलिंग में है। मेरा नाम मुहमद मारूफ है मैं थाना कोत वाली इसमें चंदोसी में। अपने रिक्षा ज्यानित सिंग सहित काई पुलस कर्मी शामिल थे। इसमें रावट्स गंज का रहने वाला है। इसके कप्चे से चार मोटर साइकलें बरामत हुई है। जिसमें से दो हमारे कसवारावट्स गंज की है। और दो बनारस से इसमें चोरी गिया था। वहाँ पर भी तुम कर्में इसके उसमें पंजीकत है। एक रामनगर से और एक सिगरा में। तो ये चार मोटर साइकलें की बरामत की हुई है। जित होगा। दुमरिया कंज विधायक ने मीडिया से जौनकारी साजा करते हुए बताया कि जिन गुमडाम क्रांतिकारियों की वज़े से पूरे देश को आजादी मिली थी। अभी तक उन क्रांतिकारियों को वो सम्मान नहीं मिल पाया है। उन्हीं पूरवजयों को सम्म इतना ही देश दुनिया की बाकी की तबाम खबरों के लिए आप बने रहें ये प्राइम टीवी के साथ। नमस्कार।